समय जैसे वहीं पे थम गया हो। दोनों एक दूसरे को देखते ही रहते हैं। फिर आशी आई कांटेक्ट तोड़ता है और वहाँ से चला जाता है। फिर पुन भी अंदर चला जाता है। उसके बाद शुरू होता है आशी का शो, जहाँ पे उसके साथ मिंगमुआंग और टाइटल भी होते हैं। सब लोगों के साथ पुन भी शो देख रहा होता है। फिर शो खत्म होने के बाद तालियों की बरसात होती है। दूसरी तरफ पुन का तीसरा फ्रेंड सू से कहता है, तुम मुझे ब्लेम कर रहे हो? सू कहता है, मैं गस को ब्लेम कर रहा हूँ। गस पूछता है, तुम मुझे क्यों ब्लेम कर रहे हो? तुम पुन को ब्लेम करो लेट आने के लिए। तभी पुन आता है। गस कहता है, तुम्हारा वेट करते करते मैं अपना थर्ड कॉफी पी रहा हूँ। सू पुन से पूछता है, तुम मुस्कुरा क्यों रहे हो? पुन कहता है, तुम्हें उससे कुछ मतलब नहीं है। उनका तीसरा फ्रेंड कहता है, सू ने तुम्हें इतने अच्छे से पूछा। पुन कहता है, ऑल राइट, तुम लोग यहाँ पे इंटर्नशिप के बारे में बात करने आए हो, है ना? उनका तीसरा फ्रेंड कहता है, हाँ, हम तीनों को ऑलरेडी इंटर्नशिप जॉब मिल चुका है। तुम अकेला हो जिसने प्रोफेसर को अभी रिप्लाई लेटर नहीं भेजा है। उन्होंने मुझसे कहा तुम्हें वार्न करने के लिए, तो तुम अपना इंटर्नशिप कहाँ पे करोगे? दूसरी तरफ उस इवेंट का होस्ट उन लोगों को यहाँ पे आके गेस्ट को एंटरटेन करने के लिए थैंक्स कहता है। प्रेयो कहती है, कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम अगर आपको मेरी और बच्चों की ज़रूरत पड़ी तो आप हमें कभी भी कॉल कर सकते हैं। वेन कहती है, ये सिर्फ टाइटल के लिए अप्लाई होगा, आशी और मिंगमुआंग के लिए आपको मुझसे कांटेक्ट करना पड़ेगा और आज के फीस के लिए आप मेरे थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, प्रेयो के थ्रू नहीं। मैं उन्हें परेशान करना नहीं चाहती, नहीं तो उन्हें मेरे दो लड़कों का भी टैक्स देना पड़ेगा, ये उनके लिए सही नहीं होगा। वो होस्ट कहता है, आपने ठीक कहा मिस वैन, मेरा अकाउंटेंट बाद में आपसे कांटेक्ट कर लेगा। वो लोग फिर से थैंक यू कहते हैं। आशी और टाइटल दोनों एक दूसरे को बाय कहते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। देखने से लगता है कि आशी के मन में टाइटल के लिए सॉफ्ट कॉर्नर है। दूसरी तरफ पुन अपने फ्रेंड से कहता है, मैंने ऑलरेडी अपना रिज्यूम भेज दिया है, अभी उनके रिप्लाई का वेट कर रहा हूँ। सू कहता है, तुम उन्हें कॉल करके क्यों नहीं पूछते, तो तुम्हें पता चल जाएगा कि वो लोग तुम्हें रखेंगे या नहीं। पुन कहता है, वो लोग शायद बिजी है, वो लोग शायद मुझे तब रिप्लाई देंगे जब उनके पास टाइम होगा। गस पूछता है, अगर वो लोग नेक्स्ट ईयर तक फ्री नहीं होंगे तो क्या तुम नेक्स्ट ईयर तक वेट करोगे? उनका तीसरा फ्रेंड कहता है, हमने तुम्हें यहाँ पे कॉल किया है क्योंकि हम तुम्हारा हेल्प करना चाहते हैं। तुम्हें किस तरह का जॉब पसंद है? तुम कहाँ जॉब करना चाहते हो, हमें बोलो, हम उनसे कांटेक्ट करने में हेल्प करेंगे ताकि हम साथ में ग्रेजुएट हो सके, या फिर तुम जूनियर स्टूडेंट के साथ ग्रेजुएट होना चाहते हो। सू पूछता है, तो तुमने कौन सी कंपनी में अपना रिज्यूम भेजा है? पुन कहता है, वो मैंने भेजा है। तभी वो शूटिंग वाली लेडी वहाँ पे आती है। वो गस से कहती है, गस ये तुम हो, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? गस उसे फिल्म कह के एड्रेस करता है और हेलो कहता है। फिल्म उनके साथ बैठती है।
गस कहता है, मैंने अपने फ्रेंड्स को यहाँ पे इनवाइट किया था इंटर्नशिप के बारे में बात करने के लिए, तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? फ़िल्म कहती है, मैं यहाँ पे आशी मिंगमुआंग और टाइटल के इवेंट के लिए आई हूँ। गस कहता है, मैं सच में आशी को देखना चाहता हूँ, लेकिन ये मूर्ख इतनी देर से आया। फ़िल्म कहती है, अगर तुम उसे देखना चाहते हो तो मुझसे फ़िल्म सेट पे आके मिलना, मैं तुम्हें उनके साथ फ़ोटोज़ भी लेने के लिए कह सकती हूँ। गस पूछता है, कौन सा फ़िल्म सेट? फ़िल्म कहती है, प्रिंस ऑफ़ लव, मैं वहाँ पे काम करती हूँ। तभी पुन एक्साइटेड होके कहता है, सच में? फ़िल्म हाँ कहती है। तभी पुन गस को व्हिस्पर करके कहता है, मैंने अपना रिज्यूम उसी फ़िल्म सेट में भेजा है, क्या तुम मेरे लिए उनसे बात करोगे? गस पूछता है, तुम मुझे इन सब में क्यों उलझा रहे हो? पुन कहता है, प्लीज़ मेरी हेल्प करो, मैं सच में वहाँ पे काम करना चाहता हूँ। गस कहता है, ठीक है ठीक है, मैं पूछता हूँ। फिर फ़िल्म से पूछता है, क्या वो सेट पे इंटर्न को एक्सेप्ट करते हैं? फ़िल्म कहती है, मैं इसके बारे में नहीं जानती। क्यों? गस कहता है, वेल, पुन कह रहा है कि उसने अपना रिज्यूम उसी फ़िल्म सेट में भेजा है। फ़िल्म पूछती है, सच में? पुन कहता है, हाँ, मैंने ये महीनों पहले भेजा था। फ़िल्म कहती है, ऐसा है तो मैं एचआर से इसके बारे में पूछूँगी, मैं कोई से कहूँगी इसका क्लोज इंस्पेक्शन करने के लिए, मैं तुम्हें कॉल करके बता दूँगी कि तुम एक्सेप्ट हुए हो या नहीं। फिर वो उन लोगों को बाय बोल के वहाँ से चली जाती है। पुन खुशी से चिल्ला उठता है और कहता है, ये मुझे काम करने के लिए जगह मिल गया है, तुम लोग मुझसे जेलस हो। फिर गस से कहता है, thank you so much Gus, मेरे दोस्त। फिर आशी और वैन को दिखाया जाता है। आशी वैन से कहता है, आपको ऑर्गेनाइजर को ऐसा नहीं कहना चाहिए था। वैन पूछती है, क्यों, तुम्हें डर लग रहा है कि वो तुम दोनों को हायर नहीं करेंगे? आशी कहता है, ऐसी बात नहीं है, मुझे बस प्रेव के लिए बुरा फील हो रहा है। वैन कहती है, तुम्हें क्यों उसके लिए बुरा फील हो रहा है? वो कभी हमारे लिए बुरा फील नहीं करती, वो सक्सेस के लिए हमेशा हम पे डिपेंड करती है। मुझे नहीं पता कि उसका पास्ट लाइफ एक जोक था या नहीं। ये सुन के मिंगमुआंग हंसता है। वैन कहती है, और तुम तुम क्यों हंस रहे हो? तुम्हें याद नहीं है उसने हम तीनों के साथ क्या की थी? फ्लैशबैक में दिखाया जाता है जब वो सब लोग साथ में रहते थे। एक दिन वैन प्रेयो से आके पूछती है, ये सब क्या है प्रेयो? प्रेयो पूछती है, इस बार क्या हुआ? और वो पेपर्स देख के पूछती है, तुम्हें ये सब कहाँ से मिला? वैन पूछती है, तुमने किससे बात किया? तुमने फी बढ़ाने के लिए मेरा नाम क्यों यूज किया? और तुमने इसका फिफ्टी परसेंट भी ले लिया? प्रेयो पूछती है, तो क्या हुआ? क्या ये अच्छी बात नहीं है? हमारे बच्चों को ज्यादा पैसा मिलेगा, राइट? वैन पूछती है, तुम श्योर हो कि तुमने ये उनके लिए किया? प्रेयो कहती है, मैं अब जो कुछ भी कर रही हूँ सब हमारे एजेंसी के बच्चों के लिए। तभी दो लड़का आके वैन से पूछता है, आपने हमारा फुल पेमेंट ट्रांसफर क्यों नहीं किया? वैन पूछती है, कौन सा पेमेंट? एक लड़का कहता है, जो एडवर्टाइजमेंट हमने किया उसका।
आपने कही थी आप बीस हजार यूएस डॉलर ट्रांसफर करेंगे, लेकिन आपने बस दस हजार भेजा। वैन प्रेयो की तरफ देखती है, प्रेयो डर जाती है। वैन उन दोनों लड़कों से कहती है, तुम लोग जाओ, मैं तुम्हारा पेमेंट क्लियर कर दूंगी। वो दो लड़के चले जाने के बाद वैन प्रेयो से पूछती है, इसका मतलब क्या है प्रेयो? प्रेयो कहती है, अगर मैं उनका थोड़ा पेमेंट नहीं काटती तो तुम्हें कुछ भी नहीं मिलता, मैंने ऑलरेडी सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। वैन कहती है, तुम एक झूठे हो प्रेयो। प्रेयो कहती है, वैन यू बिच, तुम्हारी ये बोलने की हिम्मत कैसे हुई? वैन पूछती है, क्यों, मैं क्यों नहीं कह सकती? तुम उनसे कहते हो पैसा बढ़ाने के लिए और ज्यादातर अपने पॉकेट में ही घुसा देते हो। तभी वो तीनों भी वहाँ पे आ जाते हैं। आशी भी प्रेयो से पूछता है, आपने ऐसा क्यों किया? प्रेयो पूछती है, क्यों, मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकती? क्या करोगे तुम लोग, ये मेरी मॉडलिंग एजेंसी है। वैन पूछती है, तुम ऐसा कैसे बोल सकते हो? दोनों में लड़ाई शुरू होने वाली होती है। आशी और मिंगमुआंग वैन को पकड़ लेते हैं और टाइटल प्रेयो को। वो दोनों वैन को लेके वहाँ से चले जाते हैं तो प्रेयो चिल्लाने लगती है। वैन फिर से आती है तो प्रेयो डर के टाइटल के पीछे छुप जाती है। फिर वैन आशी और मिंगमुआंग को एक दूसरी जगह पे ले जाते हैं। वैन कहती है, मॉडलिंग एजेंसी के लिए ये होगा हमारा ऑफिस। आशी कहता है, मुझे लगता है कि ये ठीक है, छोटा लेकिन आरामदायक। मिंगमुआंग भी कहता है कि ये जगह बहुत अच्छा है, यहाँ पे बिहाइंड द सीन भी कर सकते हैं। वैन कहती है, मैं नहीं चाहती कि तुम दोनों को ट्रैवल करने में परेशानी हो। मिंगमुआंग कहता है, ये टाइटल के लिए शर्म की बात है। वैन कहती है, हाँ, क्योंकि उसने टाइटल को पहले लाई थी, वो क्या करेगा, उसे उसकी ऑर्डर फॉलो करना पड़ेगा। लेकिन तुम दोनों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, तुम दोनों बस मुझ पे विश्वास रखो। वो दोनों कहते हैं, हमें आप पे विश्वास है। कहानी प्रेजेंट में आती है। वैन कहती है, हम इस जगह पे पहुंचने के लिए कितना खून पसीना बहाए हैं, मैं प्रियो को ये डिस्ट्रॉय करने नहीं दूंगी। आशी कहता है, आप ज्यादा मत सोचिए, प्रियो ऐसा कुछ नहीं कर सकती। वैन कहती है, मैं उसे एक दशक से जानती हूँ, मैं उसकी असली नेचर जानती हूँ, वो तुम दोनों से जलती है क्योंकि वो टाइटल को तुम लोगों के जितना फेमस नहीं बना पाई। मिंगमुआंग पूछता है, आप ऐसा कैसे माप सकती है कि कौन किससे ज्यादा फेमस है? वैन कहती है, मिंगमुआंग इतना इनोसेंट मत बनो, अगर सीक्वल में वोरा लीड नहीं होती तो टाइटल को कभी भी ड्रामा में रोल नहीं मिलता। आशी कहता है, टाइटल एक बहुत अच्छा एक्टर है, हर कोई उसके साथ काम करना चाहेगा। वैन कहती है, उनके फेवर में बात मत करो, मेरे मन में टाइटल को लेके कोई पक्षपात नहीं है, लेकिन मुझे उसकी की हुई चीजें पसंद नहीं आती। फिर कहती है, कम ऑन, जाओ अपने कपड़े चेंज कर लो।
फिर पुन घर लौटता है। वो बहुत खुश होता है। वो अपने डॉगी से कहता है, मुझे अब मेरे आशी से मिलने का मौका मिलेगा, क्या तुम मेरे लिए खुश हो? उसकी मॉम पूछती है, तुम इतने खुश क्यों हो पुन? पुन कहता है, मैं मेरे आशी से मिलने वाला हूँ मॉम। उसकी मॉम कहती है, सच में? पाई पूछता है, क्या तुम फिर से दिन में सपना देख रहे हो? पुन कहता है, मैं सच बोल रहा हूँ, मुझे आशी के फिल्म सेट में एज ए इंटर्न जॉब मिल गया है। पाई कहता है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, लेकिन नेक्स्ट टाइम कुत्तों से कहने से पहले इंसानों से कहना। पुन कहता है, एटलीस्ट डॉग्स मेरे साथ ज्यादा ऑनेस्ट है। पाई पूछता है, क्या तुम मेरे बारे में बोल रहे हो? मैं तुम्हारा भाई हूँ। उनकी मॉम कहती है, तुम दोनों बस करो, तुम दोनों हमेशा लड़ते हो, और तुम पुन, तुम अभी अभी आए हो, जाओ पहले नहा लो। पुन वहाँ से चला जाता है। फिर दिखाया जाता है पुन नहा रहा होता है। वो बहुत खुश होता है। वो नहाते हुए डांस कर रहा होता है। फिर वो बचपन की बात याद करता है। आशी उससे कहता है, मैं तुम्हें हर्ट नहीं करूँगा, डरना मत। और आशी पुन के नी के चोट पे दवाई लगा देता है। दोनों स्कूल ड्रेस में होते हैं, मतलब दोनों सेम स्कूल में पढ़ते थे। पुन मिरर में अपना बॉडी देख रहा होता है और कहता है, मैं गारंटी देता हूँ कि आशी मेरे प्यार में पड़ जाएगा, मैं कितना कूल हूँ। फिर एक नाइट क्लब दिखाया जाता है जहाँ पे एक पर्सन बैठ के ड्रिंक कर रहा होता है। वहाँ पे मिंगमुआंग आता है और उस पर्सन को देख के कहता है, हैंडसम और बेवकूफ, टोटली मेरे टाइप का। फिर उस पर्सन से जाके पूछता है, क्या मैं यहाँ पे बैठ सकता हूँ? वो पर्सन हाँ कहता है। मिंगमुआंग वहाँ पे बैठता है और उस पर्सन से पूछता है, क्या तुम यहाँ पे अकेले आए हो? वो पर्सन फिर से हाँ कहता है। फिर दोनों चीयर्स करते हैं। दोनों एक दूसरे के आंखों में देखते हैं। वो पर्सन अपने थंब से मिंगमुआंग के लिप को रब करके उसे लिक करता है, फिर उसके हैंड को टच करता है। फिर दोनों थोड़ा इंटीमेटली डांस करते हैं और फिर क्या, चले जाते हैं होटल रूम में वन नाइट स्टैंड करने के लिए। दोनों एक दूसरे को हंग्रीली किस कर रहे होते हैं। किस करते करते दोनों एक दूसरे के कपड़े खोलते हैं और बेड पे दोनों एक दूसरे में खो जाते हैं। दोनों कई सारे पोजेस ट्राई करते हैं and they have done a very satisfied one night stand. Next day morning को मिंगमुआंग होटल के बेड पे सो रहा होता है। वो उठता है तो देखता है वो पर्सन बाहर जाने के लिए रेडी हो गया है। वो किसी से फोन पे कहता है कि मैं क्लिनिक के लिए निकल गया हूँ, प्लीज पेशेंट से कहिए थोड़ी देर वेट करने के लिए। मतलब शायद वो एक डॉक्टर है। फिर कॉल कट करने के बाद मिंगमुआंग से कहता है, मैं जा रहा हूँ। मिंगमुआंग जाके उसे रोकता है और वो पर्सन पूछता है, कुछ हुआ है क्या? मिंगमुआंग उसके कान के पास जाके पूछता है, क्या मुझे तुम्हारा नंबर मिल सकता है? मैं तुमसे फिर से मिलना चाहता हूँ। वो पर्सन कहता है, आप एक मूवी स्टार है राइट? मुझे लगता है कि हमें फिर से एक दूसरे से मिलने की कोई ज़रूरत नहीं है। मिंगमुआंग पूछता है, मैं एक मूवी स्टार हूँ तो क्या हुआ, हम फिर से क्यों नहीं मिल सकते?
वो पर्सन कहता है, क्योंकि मैं वन नाइट स्टैंड प्रेफर करता हूँ। उसके अलावा मैं ऐसे किसी को डेट करना नहीं चाहता जिसके साथ मैंने वन नाइट स्टैंड किया है। और वो चला जाता है। मिंगमुआंग भी उसके पीछे पीछे डोर तक आता है, लेकिन उसे रोक नहीं पाता। वो डोर ओपन करके खड़ा हुआ होता है। तभी वहाँ से एक वेट्रेस जा रही होती है। वो मिंगमुआंग को अजीब तरीके से देखती है, क्योंकि वो फुल्ली नेकेड होता है। मिंगमुआंग जल्दी से डोर को क्लोज कर देता है। तभी उसे आशी का कॉल आता है। वो कॉल को पिक करता है। इधर आशी और वेन मिस कोई के सामने बैठे हुए होते हैं। वहाँ पे मिंगमुआंग भागता हुआ आता है और कहता है, वेट करवाने के लिए सॉरी, और आशी के पास में जाके बैठता है। मिस कोई कहती है, ओके स्ट्रेट पॉइंट पे आते हैं। मैं चाहती हूँ कि तुम तीनों प्रेव के साथ बिना किसी कंडीशन के काम करो। वो तीनों एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं और यहीं पे एपिसोड वन एंड हो जाती है। गाइस एपिसोड बहुत बड़ी थी, इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में एक्सप्लेन किया। तो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।